दोस्तों, swing trading से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम आपकी आज सॉल्व होने वाली है, जैसे कि सही Stocks को कैसे चुनना है एंड कौन सी स्ट्रेटजी फॉलो करना है और सही समय पे इंटर होके सही जगह पे एग्जिट कहाँ पे लेना है। सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है कि आप राइट Stocks में एंट्री लें, ना कि ऐसे Stocks में जो कि साइडवेज हो। तो इसको कैसे पहचानते हैं, हम आपको ऐसी स्ट्रेटजी, ऐसा सेटअप बताएंगे जो कि आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाला है। अगर आपने इसको सही से फॉलो किया रिस्क मैनेजमेंट के साथ, then आप एक अच्छा प्रॉफिट बना पाएंगे और साथ साथ में आप ऑप्शन trading भी कर सकते हैं और आप Stocks में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और swing trading कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, ये सारा चीज़ें क्या है, एक इकोसिस्टम में होती हैं जो कि आपको फॉलो करना है अगर आप मार्केट से अच्छा खासा प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो। अगर आप चाह रहे हैं कि हम केवल ऑप्शन trading करके एक अच्छा कैपिटल गेन कर लेंगे, अच्छी ग्रोथ हो जाएगी, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। ठीक है, मार्केट में अगर आप हैं तो आपको Stocks को भी लेके चलना पड़ेगा, ऑप्शन को भी लेके चलना पड़ेगा एंड सारी चीज़ें आपको बैलेंस रखना पड़ेगा और अपना पोर्टफोलियो अच्छा बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे चलिए हम बात कर लेते हैं कि आपको swing trading कैसे करना है। ठीक है, यहाँ पे हम क्या तीन स्टेप्स में हम यहाँ पे सारी चीज़ें सीखेंगे। सबसे पहले swing trading करने के लिए Stocks को कैसे यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है। ठीक है, सेकंड यहाँ पे हम देखेंगे कौन सी ऐसी स्ट्रेटजी यूज करें जो कि बिल्कुल फ्री है और बहुत ही सिंपल हो, आप उसका यूज करके बेस्ट प्रॉफिट बना पाएँ। ठीक है, वो चीज़ें देखेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको कितना प्रॉफिट लेना है, entry exit and stop loss कितना लगाना है। ठीक है, तीन ही चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट होती हैं कोई भी स्टॉक में जब हम एंट्री लेते हैं या फिर किसी को होल्ड करते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए दोस्तों कि आपको Stocks कौन से चूज करना है। हम कोई स्क्रीनर का यूज करेंगे कि नहीं करेंगे? हाँ, एक स्क्रीनर का यूज करेंगे, वहाँ पे हमको केवल एक स्पेसिफिक कंडीशन पे हमको स्टॉक चाहिए। अगर उस कंडीशन पे Stocks यहाँ पे ट्रेड कर रहा है तो वहां से आपको अच्छा मोमेंटम मिलेगा, आप लिख के ले लीजिए। ठीक है, कौन सा यहाँ पे है, आपने भी सीखा होगा और आपने उसको ट्रेड भी किया होगा, कौन सा पैटर्न होता है, double top and double bottom. ठीक है, अब यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये कौन सा पैटर्न है, इसको कैसे हम Stocks में ढूंढेंगे, इतने सारे Stocks हैं, तो यही आपकी प्रॉब्लम है। हम आपको तरीका भी बताएंगे कि कौन सा स्क्रीनर यूज करके केवल आपको वही Stocks बताए जाएंगे जिसमें यहाँ पे रियल टाइम में डबल टॉप या फिर डबल बॉटम बनना होगा। ठीक है, और वहां पे हम लोग क्या करेंगे, डाइवर्जन यूज करेंगे। कौन सा डाइवर्जन, एमएसीडी का कि आरएसआई का? हम लोग आरएसआई का डाइवर्जन यूज करेंगे। ठीक है, आरएसआई क्या है, हमको बताएगा कि मार्केट में जो भी टॉप या फिर बॉटम बनना है, क्या वह बुलिश बनना है कि बेरिश बनना है, उसके बेस पे हम यहाँ पे एंट्री करेंगे और वह ऐसी एंट्री होगी जो कि आपको इतना लंबा टारगेट प्रोवाइड करेगी अप्रॉक्स पाँच से दस परसेंट का। ठीक है, तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि कौन सा यहाँ पे स्क्रीनर यूज करना है और कैसे आप यहाँ पे लिस्ट निकाल सकते हैं उन Stocks की जो कि लाइव मार्केट में आपको ये कंडीशन दे सके, वो भी डेली टाइम फ्रेम पे। ठीक है, ये आपको कहाँ पे देखना है, डेली टाइम फ्रेम पे देखना है अगर आप यहाँ पे swing trading करने जा रहे हैं होल्डिंग करने के लिए। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने सिंपल प्लेन चार्ट्स ओपन किया हुआ है निफ्टी का। एंड यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए आपको करना क्या है, एक पेज ओपन कर लेना है, यहाँ पे आपको टाइप करना है। देखिए हम आपको बता देते हैं, Double top bottom stock screener, ठीक है, सिंपल है, आप देख लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको मिल जाएगी एक स्क्रीनर की वेबसाइट, ठीक है, ये फ्री है। अगर आप थोड़ा नीचे करेंगे then आपको यहाँ पे मिल जाएगी चार्ट लिंक की वेबसाइट, तो आप यहाँ पे कोई भी यूज कर सकते हैं। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे चार्टिंग के वेबसाइट पे, then आपको एक लिस्ट दे देगा जिसके अंदर यहाँ पे टॉप और बॉटम बनना है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी मोमेंटम हुआ है वहाँ से ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप क्या है इन Stocks को चेक कर पाएंगे कहाँ पे, ट्रेडिंग व्यू के अंदर, ठीक है। यहाँ पे हम क्या आपको यहाँ से पहले दिखा देते हैं जो स्क्रीनर की वेबसाइट है इसको कैसे यूज करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बॉटम पिकिंग लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि ये Stocks क्या अपने डबल बॉटम पे होंगे या फिर थोड़ा नीचे आ चुके होंगे। तो आपको बाइंग कहाँ पे करना है, सपोर्ट लेवल ढूंढना है और वहाँ पे बाइंग करना है जहाँ पे डाइवर्जन होगा। कैसे होगा चलिए हम आपको दिखा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर आप कोई भी Stocks देख रहे हैं जिसको आपको ट्रेड करना है, एनालिसिस करना है, तो यहाँ पे आप ले सकते हैं। जैसे ये अपना Stocks है, ठीक है, इसको यहाँ पे हम लोग चलते हैं ट्रेडिंग व्यू में ओपन करते हैं और आपको यहाँ पे दिखाते हैं कि कैसे आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पे हमने क्या है इस Stocks को ओपन कर लिया है एंड टाइम फ्रेम जो रहेगा अपना डेली टाइम फ्रेम का रहेगा चार्ट्स, ओके। और यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं कि जो यहाँ पे बॉटम लगा हुआ है ये कैसा लगा हुआ है और अपनी स्ट्रेटजी कैसे यूज करना है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने यहाँ पे Stocks ओपन किया हुआ है, देख सकते हैं कि मार्केट कहाँ पे है। जैसा कि मैंने आपको बताया था ना कि बॉटम पे मिलेगा आपको, डबल बॉटम, ट्रिपल बॉटम भी मिल सकता है। तो यहाँ पे आपको यूज करना है, ऐसा कंडीशन आपको मिल, मिल जाएगा, ठीक है। ऐसा कोई स्क्रीन नहीं जो कि आपको डायरेक्ट बता दे कि यही Stocks आप पिक कर लीजिए और आपको यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा, तो ऐसा कहीं नहीं होता है, आप यहाँ पे लॉस कर बैठेंगे, ठीक है। जब तक आप अपना दिमाग खुद नहीं लगाएंगे तब तक आप यहाँ पे एक अच्छे ट्रेड को कैच नहीं कर सकते। अब यहाँ पे आपको क्या लग रहा है, मार्केट अच्छा खासा नीचे आ रहा है एंड नीचे यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक बॉटम लगा हुआ है एंड सेकेंड बॉटम यहाँ पे लग रहा है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, दो चीज़ें कर सकते हैं कि मार्केट थोड़ा सा नीचे और ड्रॉप करे, ठीक है, इस लेवल पे, then यहाँ से थोड़ा सा एक बुलिश कैंडलस्टिक बनाए या फिर रिवर्सल कैंडलस्टिक बनाए, then आप यहाँ पे प्ले करें तो ये आप देख सकते हैं। या फिर आप यहाँ पे क्या करेंगे, लेवल्स मार्क कर देंगे किसका, जो भी यहाँ पे प्रीवियसली दो तीन कैंडलस्टिक के हाई का होगा उसके ऊपर आप बाई करेंगे। लेकिन आपको बाइंग कहाँ पे करना है, double bottom and double top पे ही आपको ट्रेड करना है। अब यहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, आर एस I का यूज करेंगे। चलिए हम बता देते हैं आर एस I कैसे यूज करना है। इंडिकेटर में जाना है एंड सिंपल आपको आर एस I लगा लेना है। देखिए सिंपल आर एस I लगाना है एंड इसकी सेटिंग में जाके सभी को यहाँ पे ऑफ कर देना, केवल आपको आर एस I चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या है, कौन सी कंडीशन मिलेगी जो हम ट्रेड करेंगे, कौन सी कंडीशन मिलेगी, क्या बताया था हमने आपको, डाइवर्जन। डाइवर्जन का मतलब क्या होता है, जिस भी साइड में प्राइस जा रहा है उसके अपोजिट यहाँ पे आरएसआई में डाइवर्जन होता है वो हमको संकेत देता है, उसको यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि मार्केट में यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक बॉटम लगा हुआ है एंड मार्केट फिर से यहाँ पे आ रहा है। और उस समय क्या था कि पहले टाइम में आरएसआई की वैल्यू यहाँ पे क्या थी, अप्रॉक्स 20 के आसपास थी, लेकिन जब मार्केट नीचे आ रहा है तो ये क्या है, अप्रॉक्स 40 के आसपास है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, एक डाइवर्जन दिख रहा है, बुलिश डाइवर्जन, ठीक है, बुलिश डाइवर्जन दिख रहा है। तो आपको इसी को यहाँ पे यूज करना है एज ए trading. कब, जब भी मार्केट यहाँ पे आएगा, कोई एक बुलिश कैंडलस्टिक बनाएगा, आरएसआई यहाँ पे आपको बुलिश दिखेगा, आप यहाँ पे ट्रेड करेंगे बिल्कुल छोटे से एसएल के साथ ऊपर के टारगेट के लिए, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए हम आपको थोड़ा और दिखा देते हैं Stocks ओपन करके कि ये जो स्क्रीनर दिखा रहा है ये क्या सही है कि नहीं सही है एंड आपको कैसे Stocks देखने को मिलेंगे, ठीक है। आप यहाँ पे अपने सीएमपी भी देख सकते हैं, जो करंट मार्केट प्राइस है उसके हिसाब से भी यहाँ पे आप एनालिसिस कर सकते हैं और इसको यहाँ पे हम लोग ओपन करते हैं, ठीक है। आपको ज़्यादा वेरियस Stocks नहीं चुनना है कि पूरा यहाँ पे नीचे आ चुका है आप उसको यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। ओके, यहाँ पे इसको ओपन करते हैं सीला फॉर्म्स को एंड इसका चार्ट आपको दिखाते हैं। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है, डेली टाइम फ्रेम पे मार्केट कहाँ पे है, बॉटम पे है ना। हमने यहाँ पे क्या ओपन किया हुआ है, बॉटम पिकिंग ओपन किया है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये बॉटम पे है एंड आप क्या करेंगे, आरएसआई को देखेंगे, आरएसआई में क्या हो रहा है। देखिए सिंपल चीजें, यही होती है स्ट्रेटजी, यही होती है सेटअप। और इसके बाद आप यहाँ पे सोचते हैं कि चल यहाँ पे ट्रेड अपना छूट गया है, अब क्या करेंगे, क्या आप यहाँ पे बाइंग कर लेंगे? नहीं करना है बाइंग। कैसे करना है आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ पे आपको दो कंडीशन मिल गई। पहला, मार्केट यहाँ पे बॉटम पे है, ठीक है, बॉटम पे है, डबल बॉटम पे है या फिर नीचे है। एंड सेकेंड आपको मिल गया कि यहाँ पे इस Stocks में आरएसआई डाइवर्जन हो रहा है ऊपर की साइड में, आपको अपोजिट दिख रहा है ना, मार्केट नीचे आ रहा है लेकिन आरएसआई ऊपर जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है, मार्केट यहाँ से अच्छा खासा मोमेंटम दे सकता है Stocks. अब यहाँ पे क्या करना है, सिंपल आप यहाँ पे देख लीजिए, थोड़ा प्रीवियसली जाना है और आपको एक लेटेस्ट स्विंग आइडेंटिफाई करना है। स्विंग का मतलब क्या होता है कि मार्केट ऐसे ऐसे ऊपर जाता है ना, तो ये स्विंग होते हैं अपने, ठीक है, ये स्विंग होते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो प्रीवियसली मार्केट में कहाँ से नीचे मोमेंटम आया है, यहाँ से आया है ना। आप क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे एक लेवल ड्रॉ करेंगे, देख लीजिए यहाँ पे लेवल ड्रॉ करना है, आपने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, यहाँ पे लेवल ड्रॉ कर दिया। अब क्या है कि जब भी मार्केट अपने इस लेवल को ब्रेक करेगी, आप यहाँ पे swing trading करेंगे और आप इसको पोर्टफोलियो में भी रख सकते हैं। ये Stocks आपको अच्छा खासा मोमेंटम ऊपर साइड में दे सकता है, ठीक है। आप कहीं पर भी उदाहरण लेके देख लीजिए, आप बैक टेस्टिंग करके देख लीजिए, जहां पर भी आरएसआई डाइवर्जन हुआ है वहां पे मोमेंटम आया हुआ है, ओके। और यहाँ पे हम आपको इसी स्टॉक में भी दिखा देंगे कि कहाँ पे मोमेंटम हुआ है, कैसे यहाँ पे मोमेंटम होते हैं। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे देखिए आपकी जो है नज़र बिल्कुल कंप्यूटर की तरह होनी चाहिए। आप यहाँ पे देखें कि तुरंत बता दें कि यहाँ डाइवर्जन हो रहा है। देखिए डाइवर्जन हुआ ना, मार्केट देखिए फ्लैट है यहाँ पे, लेकिन डाइवर्जन हुआ एंड जैसे यहाँ पे बुलिश कैंडलस्टिक बनी, आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेड ट्रिगर होगी और यहाँ से यहाँ तक का मोमेंटम हुआ, ठीक है, दस परसेंट का, तो आप पाँच परसेंट लेकर कर सकते हैं या फिर आप ऐसे यहाँ पे ट्रेल भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। कहीं पर भी आप देख लीजिए वहाँ पे क्या अच्छे मोमेंटम होते हैं आर एस I diversion के द्वारा एंड आप यहाँ पे ही स्टॉक्स पिक करेंगे और आप इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसको भी हम आपको दिखा देते हैं, फाइनेंस सेक्टर का अपना स्टॉक्स है एंड यहाँ पे इसको ओपन करते हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, रिस्क मैनेजमेंट, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। रिस्क मैनेजमेंट क्या करना है कि आपको 100% क्वांटिटी कहीं पर भी पंच नहीं करना है, आई I mean mean, पूरा कैपिटल एक stocks में नहीं इन्वेस्ट करना है, ठीक है। आप यहाँ पे क्या करेंगे, अपनी कैपिटल को चार से पाँच भागों में डिवाइड कर लेंगे और जो भी यहाँ पे आएगा वैल्यू, उन्हीं वैल्यू को यूज करना है इन्वेस्ट करने के लिए, ठीक है। जैसे कि आपने यहाँ पे अपना कैपिटल एक लाख रुपए लेके आए हैं मार्केट में ट्रेड करने के लिए, swing trading करने के लिए stocks के अंदर, ठीक है। वहां पे आप क्या करेंगे, बीस बीस हज़ार के पाँच डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अब आप एक stocks यहाँ पे पिक किए कि मार्केट अच्छा खासा मोमेंटम दे सकता है, तो वहाँ पे आपने क्या किया, केवल बीस हज़ार रुपये ही इन्वेस्ट किए, आपके पास यहाँ पे अस्सी बचे हैं। अब कोई आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी कहीं पे मिलेगी कोई अनदर stocks में, तो आप उसका यूज कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो आपको ऐसे रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना है, ना कि आप यहाँ पे एक ही stocks में लगा दिए एक ही स्ट्रेटजी के बल पे, ठीक है। स्ट्रेटजी यहाँ पे क्या होती है, डायरेक्ट प्रोबेबिलिटी पे काम करता है मार्केट, ये आपको यूज करना है बस, ओके। ये क्या ज़्यादा बॉटम पे है, तो ये आपको देखना है कि जो प्रीवियसली बॉटम लगा हुआ है कहाँ पे लगा हुआ है, क्या मार्केट पूरा यहाँ पे फॉल तो नहीं कर रहा है, आप उसमें बाइंग कर लें, आपको वहाँ पे लॉस हो जाए, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आप यहाँ पे जैसे आप इसको लिखेंगे ना double top bottom stock scanner daily यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आप सबसे ऊपर वाली वेबसाइट पे भी जा सकते हैं चार्ट लिंक की, एंड यहाँ पे भी आपको इस स्क्रीनर के अंदर मिल जाएंगे जो भी यहाँ पे लो लगे होंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे आप चेंज भी कर सकते हैं और यहाँ पे आप प्राइस भी देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम आपको दिखा भी देते हैं कोई अच्छा stocks कैसे आपको यूज करना है। जैसे ये अपना है कामधेनु लिमिटेड, ओके, इसको ओपन करते हैं और देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, डेली टाइम फ्रेम पे ओपन कर दिया, ठीक है। एंड अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो क्या आपको आर एस I divergence कहीं पे दिख रहा है? यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट में थोड़ा प्राइस के अंदर क्या है बेरिश डाइवर्जन हो रहा है एंड यहाँ पे क्या है फ्लैट या फिर थोड़ा ऊपर हो रहा है, तो ये क्या है थोड़ा ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो ऐसे क्या करना है, आपको stocks को निकाल लेना है। दोस्तों चलिए ग्रेफाइट इंडिया लिमिटेड का stocks ओपन करके आपको दिखा देते हैं कि इसके अंदर बनना है कि नहीं बनना है फॉर्मेशन। देखिए ये क्या है अपना बॉटम पे है ना, तो यहाँ पे आपको कोई भी रिवर्सल मिलेगा देन आप यहाँ पे ट्रेड करेंगे। एंड यहाँ पे केवल अगर आप आर एस I के द्वारा ही ट्रेड कर रहे हैं तो आप परफेक्ट यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। आर एस I क्या करता है कि आपको बता देता है कि मार्केट में जो भी हो रहा है क्या ये सही है कि आपको ट्रैप किया जा रहा है। यहाँ पे देखिए डेली है ना, डेली टाइम फ्रेम पे मार्केट में कितना हैवी यहाँ पे फॉल आया, लेकिन आर एस I ने यहाँ पे क्या इंडिकेट किया कि मार्केट बुलिश है। एंड देखेंगे तो ये अपना यहाँ पे ब्रेक हुआ स्विंग हाई एंड यहाँ से आप मोमेंटम देख सकते हैं, ठीक है। ये होता है कि सही तरीके से राइट टाइम पे एक Stocks को बॉटम पे कैच करना, टॉप पे सेल करना। अब यही क्या है कि आपने यहाँ पे बाई किया तो एसएल कितना जाएगा, दो तीन चार परसेंट चला जाएगा, पाँच परसेंट चला जाएगा, बस आने को यहाँ पे क्या है बीस तीस परसेंट पचास परसेंट भी आ सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा आपको देखना है। और आप क्या करिए, बैक टेस्टिंग करिए, आर एस I पे थोड़ा आप फोकस करिए कैसे क्या होता है। और अगर आप कमेंट करेंगे तो आर एस I divergence में फुल कंप्लीट वीडियो आपको प्रोवाइड कर देंगे कैसे क्या यूज़ करना है इंडेक्स के अंदर और सारी चीज़ें, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ठीक। और यहाँ पे अगर आप trading कर रहे हैं, swing trading करना चाहते हैं Stocks के अंदर, और आप यहाँ पे एक सही से एक Stocks आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं कैसे क्या करना है, देन आप क्या करिए निफ्टी हंड्रेड के जो Stocks होते हैं उनमें आप ट्रेड कर सकते हैं। निफ्टी हंड्रेड के Stocks आप क्या करिए लिस्ट निकाल लीजिए, ठीक है। तो आप वहाँ पे देख सकते हैं और वहाँ पे अपॉर्चुनिटी कैच कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने क्या निफ्टी हंड्रेड के Stocks यहाँ पे कुछ ऐड किए हुए हैं, आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। एंड ये अपना इंडिकेटर है, जो लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं परफेक्ट उनको प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। अगर आप नए हैं तो आपके वेबसाइट पे जाके जानकारी चेक कर सकते हैं कैसे क्या काम करता है। और यहाँ पे आप इसका यूज करके क्या है swing trading और अपने पोर्टफोलियो में भी रखने के लिए Stocks देख सकते हैं, ठीक है। और हम आपको यहाँ पे कोई भी Stocks ओपन करके दिखा देते हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, कि ये आपको कैसे काम करता हुआ दिखाई देगा मार्केट के अंदर और आप इसको कैसे यूज करेंगे, ठीक है। और आप यहाँ पे इसको देख लीजिए और आपको यहाँ पे इसकी लिंक हम प्रोवाइड कर देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप देख लेना, ठीक है। और यहाँ पे हम आपको ओपन करके दिखाते हैं, क्योंकि swing trading अगर आप कर रहे हैं तो सबसे ज़रूरी क्या होता है कि आपको कम समय के अंदर मोमेंटम मिल जाए, ठीक है, आप एक स्विंग कैच कर पाएँ, तो वही इंपॉर्टेंट होता है एक trader के लिए और वही आपको कैच करना आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया है कि एक प्रॉपर एक Stocks का चार्ट ओपन कर दिया है बीपीसीएल का अपना, एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्राइस 605 के आसपास है। और जो भी यहाँ पे ये जो मोमेंटम हुई है ना, देखिए कितना अच्छा खासा मोमेंटम हुआ है। तो क्या आप इसको कैच कर सकते थे पहले? नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो आप कैसे यहाँ पे इसको कैच कर पाएंगे, चलिए हम आपको दिखा देते हैं कैसे क्या करना है। देखिए इस समय क्या है, मार्केट साइडवेज है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। उसके पहले अगर आप देखेंगे तो मार्केट यहाँ पे कहाँ पे था, तीन सौ रुपये पे था ना, यहाँ के आसपास, एंड यहाँ पे ट्रेड कर रहा था। अब क्या है, अगर आप यहाँ पे आर एस I देखेंगे ना, देखिए ये देखिए बड़े टाइम फ्रेम पे आर एस I perfect काम करती है।
ये आपको क्या लग रहा है यहाँ पे देखिए मार्केट ऊपर जा रहा है ना, एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आर एस आई में क्या हो रहा है, डाइवर्जन ऊपर की साइड में हो रहा है ना फ्लैट, या फिर क्या है प्राइस फ्लैट हो और आर एस आई ट्रेंडिंग हो, या फिर क्या है प्राइस यहाँ पे मोमेंटम दे रही हो और आर एस आई फ्लैट हो, तो उस केस में क्या होता है उसके अपोजिट यहाँ पे मोमेंटम होता है मार्केट के अंदर। ये चीज़ आप यहाँ पे याद रखना, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे कर सकते हैं और परफेक्ट यहाँ पे आपको मिल जाएंगे कैसे क्या करना है। एंड निफ्टी हंड्रेड का आप Stocks यूज़ कर सकते हैं swing trading करने के लिए। इसमें क्या है कि थोड़े आपको सस्ते वाले भी स्टॉक मिल जाएंगे तो उसको आप प्रॉपर यूज कर पाएंगे और आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी जब भी आप ट्रेड करेंगे तो, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या है देख लीजिए, डबल बॉटम वाले स्टॉक आपको मिल चुके हैं। एंड टॉप के लिए आपको करना है, आपको सिंपल गूगल में जाना है एंड क्या करना है यहाँ पे इसको हटा देना, ठीक है। एंड यहाँ पे आप लिखेंगे तो जो टॉप पे स्टॉक होंगे वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, देखिए ये यहाँ पे स्टॉक आ चुके हैं। तो इसको भी आप क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे आप ओपन करेंगे, चेक करेंगे, देन यहाँ पे आप ट्रेड करेंगे, ठीक है। और सबसे पहले क्या है, अपनी एनालिसिस जरूर कीजिए, कोई भी Stocks हो कैसा भी हो वहाँ पे आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए निफ्टी हंड्रेड के स्टॉक आ चुके हैं ना, एंड यहाँ पे आप देख लीजिए, अगर आप इसको यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं swing trading के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो अच्छे हैं Stocks, ठीक है। और swing trading के लिए आप चार घंटे का टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे ये जो स्विंग लग रहे हैं आप इसको कैच कर सकते हैं। जो यहाँ पे जैसे देखिए एक बॉटम यहाँ पे लगा, सेकंड बॉटम यहाँ पे था, तो यहाँ पे अगर आप कैच कर लेते हैं तो वो सही रहेगा, ठीक है। एंड इसमें अगर आपको swing trading करना है देन ये थोड़ा ब्रेक होगा तो आप यहाँ पे जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये सही है, आप यहाँ पे यूज़ करें, प्रॉपर है। और अगर आपको कोई भी इंडिकेटर से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं कैसे क्या करना है। अगर कोई भी डाउट है तो पर्सनली हमसे आप कंटेक्ट भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो इसी के साथ हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।